आज का हमारा लेक्चर ग्राफिकल प्रिजेंटेशन पर है कि हम अपने प्रिजेंटेशन ग्राफिकली किस किस तरह से शो कर सकते हैं तो वन बेवन देखते हैं तो अगर हम चार्ट की बात करें तो हमारे पास चार तरह के यहां पर चार्ट हैं जहां पर हम अपने डेटा को प्रिजेंट कर सकते हैं नमबर वन सिंपल बार चार्ट, सेकंड मल्टीपल बार चार्ट, सब डिवाड़िद कमपोनेंट या रेक्टेंगुलर बार चार्ट, और एड़ दे एंड पाई डाइगराम. ठीक है? तो वन बे वन देखते हैं कि सिंपल बार चार्ट को कैसे बनाया जाता है? इसका मतलब क् परपस और कमपोनेंट और पाई डाइगराम का परपस क्या है? तो सबसे पहले देखते हैं कि सिंपल बार चार्ट हमारे परपस क्या है? ठीक है? तो सिंपल बार चार्ट समयने के लिए तो एक छोटा सा डेटा ले लेते हैं और उसका फिर सिंपल बार चार्ट बना लेते ह कुछ स्टेटा होगा इस तरह से यहां पर कंट्रीज और यहां पर अज्यूम करें उनकी पापुलेशन ठीक है तो कंट्रीज में दो तीन बस कंट्रीज ले लेते हैं USA ले ले लेते हैं उसके बाद पाकिस्तान ले ले लेते हैं और UK ले ले लेते हैं ठीक है पापुलेशन मिलियन में ले ले लेते हैं ठीक है Say for instance के जो USA की पॉपलेशन है hypothetical data ले रहे हैं बिल्कुल वेरी कर सकते हैं फिफ्टीन हंडर्ड मिलियन और पाकिस्तान के ले ले लेते हैं इस तरह थो सिंपल बार चार्ट में सबसेखलël एक्सिस बनाएंगे को हम्हारा एक्स है यह हमारे यह हमारे यह आ सबसेखले होगा उसमें हम अपनी एक्रवाइक girls को ले यहां पर Conference आ जाना के और यहां पर पॉप्लेशन आ जाहगा ठीक है कंटी में मार पर USA पाकिस्तान और UK हैं और हमारे पास maximum 1500 है और minimum 700 है तो 500 का gap ले सकते हैं आप 2200 का gap ले सकते हैं ठीक है तो अगर हम 2200 का gap लेते हैं तो 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400 और या हम पर हमारा 1600 आगया ठीक है तो सबसे पहले हम graph बना लेते हैं USA का तो जब USA graph बनाएंगे तो हमें पता है 1500 ता के तो 1500 का रहा है यहां पर हमारा 1500 आ रहा है तो इसका graph बना लेते हैं 1500 का तो यह हमारे पस USA का graph बनाएंगे ठीक नेक्स graph बनाते हैं पाकिस्तान का तो जब graph बनाना है तो कोशिश कर लिजेगा कि आपकी जब width है वो सेम आ रही हो जेतना width का यह graph बना है अगली ही width का और equal distance के साथ आपका दूसर graph बनाएंगे तो पाकिस्तान का 700 है तो 700 देखते हैं का आ रहा है 600 और 800 के in between 700 आ रहा है तो यह पाकिस्तान का graph बनाएंगे इस तरह युके ग्राफ 1100 तक है तो 1100 का आ रहा है क्याम पर आ रहा है 1100 तो यह हमारे पास युके के ग्राफ बनाएंगे तो यह जो simple bar है पस आपने इस तरह रेक्टेंगलर simple bar बनाने with the gap तो यह हमारे पास simple bar है ठीक है तो जो simple bar है याद रखेगा यह जो बार की height होती है वो frequency को डिनोड करती है तो simple bar में याद रखेगा जो simple bar है वो और रिप्रिजेंट करता है height of frequency याद रखेगा simple bar रिप्रिजेंट height of frequency जितनी height होगी बार की वो उतनी frequency को शो कर रहा होगा और दूसरी important बार simple bar के हवाले से और इन दोने की property सेम है simple bar और multiple bar ठीक है बाद थोड़ा सा इन में फरक है तो simple bar second property यह है कि simple bar जो बना जाता है यह discrete data के लिए बना जाता है क्योंकि देखें यह bars जो rectangular bars है यह आपस में जोइन नहीं है यह आपस में बिल्कुल साथ जुड़े वे नहीं है इन में gap आ रहा है यह जो gap आ रहा है यह जो gap आ रहा है यह किस वज़े से आ रहा है for discrete data, ये discrete data के लिए gap आ रहा है इसका मतलब कि data discrete है उसके लिए simple bar chart बना जाते है क्योंकि discrete data कभी भी join नहीं होता उसमें हमेशा gap रहता है तो simple bar is used for discrete data ये बात याद रखेगा discrete data के लिए use होता है ठीक है तो simple bar chart हमारा हो गया नेक देखते multiple bar chart multiple bar chart क्या है multiple bar chart के लिए एक data ले ले लेते हैं countries use एक एक याद में countrys zoom कर लेते हैं उन countrys में हम जाना चाहते हैं birth rate और death rate के बारे में ठीक ही नहीं countrys को ले लेते हैं USA Pakistan और UK इनी तीन कंट्रीज के बना लेते हैं अजिम करें जो USA में बर्थ रेट है से वो 500 है और डेथ रेट जो इसका है वो 800 है इस तरह पाकिस्तान में जो बर्थ रेट है तो नॉर्मली पाकिस्तान में लोग थोड़ से कम ही मरते हैं क्योंकि सुसाइट रेट पाकिस्तान में कम है तो उस यह वाले से थोड़ा सा अगर हम अजिम करें कि बर्थ रेट यहां पर 700 है तो death rate यहां पर assume कर लेते हैं कि हमारा 250 है ठीक है इसा UK में जो birth rate है वो ले लेते हैं 400 और death rate ले ले लेते हैं यहां पर उसका 500 ठीक है multiple bar chart में जब हम multiple information को एक साथ देखना चाह रहे होते हैं comparison के लिए तो तब हम multiple bar chart को use करते हैं तो multiple bar chart देखते हैं कैसे बनेगा तो multiple bar chart के लिए तिन गंटी है हमारे पास USA और पाकिस्तान और हमारे पास UK ठीक है ठीक है maximum देखे हैं मापा values कहां तक जा रही है maximum कितनी 800 तो graph maximum 800 तक जाएगा और minimum कितना 250 तो 250 से start होगा तो ठीक है 200 का interval ले लेते हैं 200 400 600 और हमारे यांपर आ गया 800 ठीक है तो सबसे पहले USA का graph बनते हैं तो USA में हमारे पास ये USA की हमारे पास values हैं USA में जो birth rate आ रहा है वो 500 तो 500 के लिए तो हम यहां पर key देते हैं कि जो birth rate है उसको हम blue box से show कर रहे हैं और जो death rate है उसको हम black box से show कर रहे हैं तो birth rate के लिए blue box है तो हम blue marker से बना लेते हैं और birth rate 500 है तो हम 500 ये दिस इस 500 तो में आँप एक graph बना लेते हैं ठीक हैं इस में ये हमारा 500 का birth rate आ गया death rate कितनी है 800 तो यहां से हम 800 का साथ ही बिलकुल adjacent triangle बनाएंगे ये हमारे पस USA graph बनागा अब graph देखते हैं में बहर चल रहा है कि जो USA में birth rate है वो 500 है और जो death rate है वो कितना है 800 ठीक है इस तरह पाकिस्तान का graph बनाते है birth rate 700 है this is 600 और 700 यहां पर आएगा और death rate कितना है 250 तो यहां पर 250 बना लेते हैं यह 200 और हमें पता है यह हमारा 300 है और इसके दर्मियान में 250 हमारा यहां पर आजाएगा तो यह हमारा death rate का graph बनाते है ठीक है ठीक है then UK रहा गया UK के लिए हमारे पास birth rate 400 है तो यह 400 का हमारे पास birth rate आ गया और death rate हमारे पास 500 है और 500 का हमारे पास यह death rate ठीक है अगर हम इसको comparison करें सिर्फ graph को देखते हुए और हम जाना चाहते हैं कि किस मुल्क में सबसे ज़्यादा death rate है तो नजर आ रहा है कि USA graph सबसे हाई है इसमें USA में death rate सबसे ज़्यादा है और हम देखना जाते हैं कि birth rate किस country का ज़्यादा है तो दूर से नजर आ रहा है पाकिसान का graph ज़्यादा है इसमें पाकिसान में birth rate ज़्यादा है तो अगर हमने multiple information या contrast information शो करवानी है single graph में तो हम multiple bar chart बनाया करते हैं ठीक जी थर्ड में हम आरपस रहा गया component या rectangular bar chart third में sub divided component bar chart ठीक sub divided component bar chart के लिए हमें एक data लिख लेते हैं हमार पस याम पर assume करें हम पाकिस्तान के शेहरों की बात करते हैं के हर एक city में gender की ratio क्या है male और female की ratio क्या है कितने लोग मतलब male हैं वहां के रहने वाले कितने females हैं ठीक है number of males and females का अगर हम analysis करना चाहें division wise तो देखते हैं ठीक है और gender में हमारे पस male और female आ जाएंगा ठीक तो जैंडर division में हम दो तिन शेहर ले ले लेते हैं लोहर ले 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 लेते हैं और कराची ले ले लेते हैं और इसलामबाद 3 cities ले लेते हैं ठीक है लिए हमने कहा लोहोर में for instance जो total gender है वो for example कहले हैं कि 40 है कुराची में कहले हैं कि 80 है और से इसलामबाद में कहले हैं कि वो वाह पर 50 है ठीक है और टोटल जेंडर लोहर में 50 है एसमें से 25 मेल हैं और 15 फीमिल्स है इस तर कराची में कुछ भी कर ले 50 30 कर लें कुछ भी कर लें और यहां से 50 है और चले 40 10 कर लें ठीक है या 30 20 कर लें ठीक है अब इस information को हमने component किते हैं part को हिसों को अब इस information को हमने एक ही graph बनाना है लेकिन एक graph के हमने कुछ इससे कर देना है ठीक है कुछ उसके division कर देनी है तो जब उसके कुछ divisions कर देंगे तो एक सेक्सिस पर हमारे पर division आ जाएगी यानिके लिहोर division आ गया और यहां पर हमारे पर कराची आ गया और यहां पर हमारे पर इसलामबाद आ गया ठीक है ठीक है तो सबसे पहले जो graph बनाना है वो complete graph बना लेना है इन जंडर्स का 40, 80, 50 it's mean maximum हमारे पास 80 है तो हम 10, 10 के interval बना लेते हैं 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, and 80 ठीक है ठीक है तो total जंडर कितना है हमारे पास 40 है तो हम 40 का graph बना लेते हैं सबसे पहले ठीक है हमने 40 का एक graph बना लिया और फिर हम यहां बेक की दे देते हैं कि ब्ल्यू कलर वाले मेल हैं और रेड कलर वाले रेड कलर वाली वो females है ठीक है तो हमने देखना है कि इस total graph फोटी हो गया इस 40 में से total मेल कितने है 25 तो यह 10 20 यहाँ पर आरा है 25 तो हम कहेंगे इस सारा जो है वो हमारे पास मेल को इस से शो कर देते हैं इस सारा इससरा इस सा मेल कर ते हैं ठीक है और female को इस से शो कर देते हैं और यह वलब हिससा हमारा जो remaining 15 तो इसको कहते है component बार चार्ट के हमने एक ही चार्ट के हमने कुछ component बना दिया अगर यहां पर एक और information वोई थी तो हम इसके तीन ही से कर देते हैं ठीक है जितनी multiple information आगी अगर multiple information को single graph में show करना है उसका नाम sub divided क्योंकि हमने अपने graph को sub divide कर दिया या उसके components बना लिये इसे तरह देन कराची में 80 है यह total graph 80 का बन गया और total male कितने 50 50 है इस mean यह सारा इसा male का आगया और हमारे पर यह सारा इसा females का आगया ठीक है जिए इस तरहां सेम इदा के इसलाम बद टोटल 50 है graph है male कितने 30 और females हमारे पास remaining यहां से अब 20 रहाएगे ठीक है तो यह तो हमारा sub divided component बार चार ठीक है तो next हमारा pie diagram रहागी pie diagram को देख लेते हैं पाइ डाइ गराम के लिए हमें एक data लेने बड़ेगा for example हमारे पर दो families है family A family B family A और family B family A कुछ expenditure incur की है और expenditure के उनको कुछ ratio थी food और यहां पर उनका expenditure था ठीक अजिम करें food पर उनने टैन थाउजन रुपिस खर्च किया cloth के उपर for instance 6000 खर्च कर लिए और utilities के उपर bills बगारा के उपर से उनने 5000 खर्च कर लिए और अदर उनका हो गया 4000 और इसी तरह total expenditure उनका हो गया 25000 का यानि कि total expenditure उनने इंकर किया है 25,000 का इस तरह हम फैमिली भी ने जो फूट पर खर्चा किया है फैमिली की बी के जो expand लिचा रहा है उन्होंने फूट पर खर्च कर लिया 12,000, cloth पर 8,000, utilities पर 6,000 और others पर उन्होंने कर लिया 4000 और इस तरह फैमिली भी का जो expenditure बन गया 20 और 12 और 20 और 10 30,000 बन गया तो फैमिली भी ने expenditure इंकर किया अपना 30,000 का ठीक है ठीक है हम करते हैं इसको पाई डाइग्राम ठीक है तो जब हमने इसकी पाई डाइग्राम बनानी है तो पाई डाइग्राम आपने examiner पाई डाइग्राम कभी नहीं बनवाएगा वो डाइग्राम बनाए देदेगा वहां से कुछ क्वेश्चन सॉल्व करवा लेगा आपसे ठीक है कुछ तहरी के क्वेश्चन पूछ लाइग्राम बनाने के लिए कभी भी नहीं करेगा यह जितनी मैं आपको examiner एक भी डाइग्राम नहीं बनानी है आपको सारी डाइग्राम बनी बनाए आएंगी बस उन डाइग्राम को examiner शो करके कुछ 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 पूछ लेगा आपसे जैसे को simple बार चार्ट को given करेगा वो यह किएगा कि इसके बार्स क्या इसकी जो हाइट वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं आपने करना frequency रिप्रेज सीख रहे हैं इसलिए मैं सारी सारी डाइग्राम स्कूल बना रहा हूं ताकि understanding हो जाए being a statistic student के चीज़े कैसे शो हो रही होती है अगर हमें family और family B का पार डाइग्राम बनानी है तो हमें पता है जो पार डाइग्राम होती है एक circular shape होती है और circle का जितने भी values आती हैं सारी सा सारी values को angle में convert करना पड़ेगा और angle में convert करने के लिए हमें circle के angle का formula apply करना पड़ेगा ठीक है तो सारी के सारी इन values को क्योंकि हमें पता कि जो circular shape होती है वो degree में होती है एंगल में होती है तो हम अपनी सारी values को किसमें convert करना पड़ेगा angle में convert करेंगा तो आएं साबसे पहल करने के लिए जो हम आपा फॉर्मूला होता है वो यह होता है कि गिवन अमाउंट टी वाइड़े टोटल अमाउंट सी और पर्सेंटेट में कवर्ण करने के लिए हंडेड से तो जैसे हम यह equation apply करेंगे हमारी सारी के सारी values degree में convert हो जाएगा ठीक है तो ठीक है आए अप्लाइ करते हैं इनको तो 10,000 divided by 25,000 into 360 degree ठीक है तो हमारे पर answer आगया 144 degree ठीक है इस तरह next 6,000 25,000 into 360 तो यह answer आगया 86.4 है तो 86.4 तो इसका मैं round off कर देता हूँ 86 पर ले जाता हूँ ठीक है तो मैं rounding कर रहा हूँ जारा next 5,25 into 360 5 divided by 25 into 360 तो 72 degree ठीक है तो next मेरे पास 4000 into 25,000 into 360 degree तो मेरे पास आगया 57.6 तो इसको 58 कर लेते हैं तरहां ठीक है तो कर लेते हैं 58 कर लेते हैं इन सब को total करें इन सब को total करें तो क्या देखें आपका 360 degree complete होता है तो 144 plus 86 plus 72 plus 58 तो हाँ बिलकुल हमारे पास यह 360 degree complete हो रहा है तो यह हमने degree में convert कर लिया अगर यह degree में convert कर लिया तो इसका graph बनाना असान हो गया ठीक है तो तो c family a का हम graph draw कर लेते हैं तो family b का हम hypothetical बना लेंगे ज़रा तो family a की अगर मैं बात करूँ पाइ डाइग्राम family a की तो हमने circle बनाया ठीक यह हमें पता हमारा radius है क्योंकि हम hypothetical बना रहे हैं d को use कर नहीं रहे तो थोड़ी बहुत variation बिलकुल आ सकती है ठीक है तो उसकी परवानी कर रहे है 144 डिघ्री तक जाना है इसका मतलब है कि यहाँ तक तो मेरा 90 डिग्रि हो गया और यहाँ तक तो टू मेरा 70 गया अब 144 आरहे तो 144 जो है वो 90 और 180 के दर्मियान में आएगा 144 तो हमने का यह आगया 144 या नि कि तो असानी के लिए सासद cumulative degree बना ले वेश है, cumulative degree बना ले, 144 प्लस 86, 144 प्लस 86, answer आगया, 230, यानि कि next मिले 230 तक जाना है, 180 यह हो गया, 190, 210, 20, 30, 230, शाद यहां पर कहीं पर आ लिए 230, तो यह वाला जो degree आई मेरे पास, वो मेरे पास 86 degree है, ठीक है, तो टोटल हमारे पास 230 हो गई, जो इतना वाला portion है, यह 86 degree का और यह मेरे पास cloth का portion आ गया, ठीक है, फिर 230 में प्लस करते हैं 72, तो आजेगा 302 degree, तो 302 degree तक जाना है, तो 270 यह हो गया, तो 90, 302, तो 302 तकरीबन, यहां पर कहीं पर आएगा, 302, और जो यह वाला एंगल है, वो हमारे पर कितना है, 72 degree का, और यह portion किसका है, utilities का है, और जो remaining portion बाच गया, obvious बात है, 72 के बाद 58 होना है, क्योंकि इन सब को 1, 2, 3, 4 को अगर मैं plus करूँगा, सारे एक सारा 360 का बनेगा, ठीक है, तो जो remaining portion होगा, वो the difference between, the angular difference between food and cloth, यह diagram given करके, कि food and cloth के दर्में angular difference कितना है, तो आपने just 144 minus 86 करना है, और angular difference आपके पास आगया, 144 minus 86, 58 आपका 58 आपका answer आगया, angular difference यह, ठीक है, और अगर वो आपको table given कर दे, यह values given कर दे, वो यह कह दे इस तरह, मतलब इस तरह भी आपसे calculation करवा सकता है, वो यह कह सकता है, बताएं, food or cloth के दर्में, what is the angular difference between food and cloth, food and cloth के दर्में, angular difference कितना है, तो इसका हरकिस मतलब यह नहीं है, food or cloth को 10 minus 6 कर दूँ, answer 4000 आजेगा, घलत है, वो पूछ रहा है, angular difference, angular difference between food and cloth, food and cloth के दर्में, angular difference कितना है, इसका मतलब, सबसे पहले, मुझे इस food को angle में convert करना पड़ेगा, जो कि 144 है, और इस cloth को मुझे angle में convert करना पड़ेगा, जो कि 86 है, अब इन दोनों का difference लेना है, तो 144, 86 है difference हमने भी calculate किया, जो कि 58 है, तो हमारा answer होगा, 58 degree, इस तरह के वो कॉस्ट है, हमसे pi diagram के जरिए, पूछ सकता है, ठीक है, तो यह हमारा था pi diagram, ठीक है, ठीक है, तो यह तो हमारा pi diagram थी, ठीक है, तो यहाँ से examiner, एक और भी question पूछ सकता है, के, अगर for instance, examiner हमें यह total ना बताए, मतलब हमें यह 5000 नहीं बता, और हमें family B का expenditure नहीं बता, ठीक है, और हमें यह data भी given नहीं करता, और दो diagram बना रहता है, वो कहता के family A की diagram यह है, और family B की diagram यह है, यह family B की diagram है, और okay, बताएं, किस family का expenditure ज्यादा है, किस family ने ज्यादा expenditure इंकर किया, क्योंकि अब हम आद पास original values नहीं है, यहाँ पे तो original values थी ना मेरे पास, तो यहाँ पे मुझे नजर आ रहा था, किसका expenditure 25,000 था, और इसका expenditure 30,000 था, तो हम तो बड़े राम से कह सकते हैं कि family B का expenditure ज्या होगी, जो diagram greater होगी, it's mean family B incurred greater expenditure, family B ने higher expenditure, greater expenditure incur किया है, तो incurred greater expenditure, जिसके diagram greater होगी, इसका मतलब है, उसने ज्याद़ expenditure किया है, इसलिए उसका area जो है, वो large हो गया, ठीक है, इसी table पर दबारा वापिस आते हैं, यहाँ से examiner, जिस तरह उसने angular difference पूछा, इस तरह examiner यह भी question पूछ सकता है, कि मुझे percentage difference बताएं, मुझे find the percentage difference between food and utilities, food and utilities, food and utilities, food and utilities में percentage difference क्या है, अगर वो percentage difference हम से पूछेगा, तो हमें इन सारी values को percentage में convert करते हैं, परसेटेज में convert करने के लिए बढ़ा असान तरीका, कोई मिश्किल तरीका नहीं है, सारा rule यही रहेगा, same as it is रहेगा, सब कुछ, सिर्फ, यहां पर 100% आजएगा, यहां पर भी 100% आजएगा, ठीक है, किसका दर्माइन difference आजएगा, food और utilities में, तो food को मैं percentage में convert करूँगा सबसे पहले, convert करने के लिए 100% इदर भी और utilities को भी 100% में, इन दोनों के दर्माइन difference है तो सिर्फ इन दोनों को ही मैं percentage में convert करने वाला हूँ, तो आए, convert करते हैं, देखते हैं, आंसर क्या आता है, 10,000, 25,000 into 100, आंसर आगया 40%, 40%, और utilities का देखते हैं, के percentage difference कितना है, 5 into 25 divided by 200, आंसर इस 20, तो कितना percentage difference आया, 20 का, तो यह हमारा 20%, इस तरह हमारा answer आजएगा, ठीक है? तो यह तो हमारा, यह percentage bar chart भी इस तरह बन सकते हैं, जब अगर हम percentage bar chart बनाएंगे, तो याद रखिएगा, जब percentage bar chart बनता है, अगर मैं family A, family B का जरा rough सा, इसका graph बनाऊं, तो हमें पते हैं, जब percentage है, total percentage तो 100 होती है, तो family A का भी graph 100% तक जाएगा, और family B का भी graph 100% तक जाएगा, जिस तरह 40%, इस तरह सारे percentage में convert कर लूगा, चलें इसको complete कर ही लेती हैं जरा, 6 divided by 25 into 100, यह 24% आगया मेरे पास, 24% मेरे पास आगया, ठीक है जी, और last वाला मेरे पास, 16% आगया, अगर मैं इसका graph बना तो कैसे बनेगा, तो इसका graph हमें पता है कि total यहो मेरे पास, हमारे पास percentage है, वो 100% होती है, total percentage तो हमारे पास, यहां पर, 100% है, और अगर total percentage 100 है, तो graph तो दोनों के 100 हैंट पर बनेंगे, तो family यह का, अगर मैं graph बनाऊं, और यहां पर, 10-10 का gap ले ले, 20, 40, 60, 80 और यह 100 हो गया, ठीक है, तो number 1, 40 था, तो 40 तक, इसका मतलब यह food section है, ठीक है, और उसके बाद 24, तो 40 plus 24, 64 हो गया, 64 तक यह हमारे पास clause section है, फिर उसके बाद 20, यानिके 90 तक, यह हमारे पास utilities का section है, और at the end हमारे पास यह other है, तो यह जो graph बनता है, इसको कहते हैं, percentage component bar chart, तो यह percentage component bar chart हमने, यह bar chart जो है, percentage साथ बनाया, अब जब दोनों की percentage 100, 100 होगी, तो हमें कैसे बाद चलेगा, किस family ने ज्यादा expenditure इंकर किया है, obvious बाद है, जिसकी width greater होगी, ठीक है, जिस तरह पाई चार्ट में, हमें पता है, यह भी 360 complete होता है, यह भी 360 complete होता है, तो अब angular तो difference ना नहीं है, angular तो दोनों बद 360 है, तो किस ने ज्यादा expenditure इंकर किया, तो हम कहेंगे, कि जिसका graph greater है, उसने higher expenditure इंकर किया है, इस तरह percentage component बार चार्ट में, हम कहेंगे, कि जिसका width, जिस graph की width जो है, वो greater होगी, इसकी width देखें greater है, तो it's mean हम यह कहेंगे, कि जो family भी है, उसने greater expenditure इंकर किया है, ठीक है student, आज के लिए यहाँ तक काफी है इंशाला, हिस्टोग्राम क्या है, तो काल इंशाला ताला हिस्टोग्राम के साथ, मुलाकात उती है, अल्लाँ आफीज,